ऑलराइट गाइस, तो आज का वीडियो रिव्यू वीडियो है जिसमें हम वे प्रोटीन का नहीं पर पीनट बटर का रिव्यू करेंगे विथ लैब टेस्ट रिपोर्ट। मेरे पास जो ब्रांड यहाँ पे है वो पिंटोला ब्रांड है, काफ़ी वेल नोन ब्रांड है। और हम स्टार्ट करते हैं ब्रांड के इंट्रोडक्शन के साथ। तो बात करें अगर पिंटोला एज अ ब्रांड के बारे में, तो पिंटोला ब्रांड की जो पेरेंट कंपनी है उसका नाम है Das food tech private limited. बताइए नाम ही नहीं दिख रहा है, हाँ, Das food tech private limited. तो आप लोगों को इसकी हिस्ट्री बताता हूं कि ये ब्रांड कैसे स्टार्ट हुआ था। देखिए, जो Das food tech private limited है वो इंडिया में इनकॉर्पोरेट हुई थी ईयर 2012 में। फिर इन्होंने अपना पहला प्लांट चालू किया ईयर 2013 में, और 2015 में दास फूड टेक वालों ने अपना ही ब्रांड लॉन्च कर दिया पिंटोला नाम से, जिसका ये पीनट बटर आप लोगों को ऑफर करते हैं। दास फूड टेक की जो है खुद की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है जो कि गुजरात बेस्ड है, जो कि एफडीए द्वारा अप्रूव्ड है, आईएसओ द्वारा अप्रूव्ड है, एफएसएसएआई द्वारा सर्टिफाइड भी है। तो ये अपने आ, आ, जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में पाँच ton peanut butter daily manufacture करते हैं, ऐसा इनका कहना है। और एक चीज़ आप लोग यहाँ पे और जान लें कि इनका मेन बिजनेस ये PINTOLAPEANUTBUTTER नहीं है। दास फूड टेक का जो मेन बिजनेस है वो PINTOLAPEANUTBUTTER नहीं है। ये लोग कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग भी करते हैं, मतलब दूसरी कंपनी के लिए भी ये लोग पीनट बटर बनाते हैं। दूसरी कंपनी बेसिकली इनको as a contract manufacture hire कर सकती हैं और दास फूड टेक से अपना पीनट बटर बनवा सकती हैं और फिर अपना लेबल करके बेच सकती हैं। तो इनका कोर बिजनेस जो है कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग का है। एक चीज़ आप लोगों को और बताना चाहूँगा कि अल्पिनो पीनट बटर का नाम आप लोगों ने सुना होगा, वो भी पहले दास फूड टेक ही बनाता था, पर अभी उन्होंने अपना जो है मैन्युफैक्चरिंग वेंडर चेंज कर दिया है, पर पहले दास फूड टेक ही अल्पिनो भी बनाता था। अब गाइस हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो देखिए, मेरे पास है ऑल नेचुरल पीनट बटर। मैं कभी भी चॉकलेट पीनट बटर के फेवर में नहीं रहता। मैंने माई फिटनेस का भी पीनट बटर का रिव्यू किया था, हालांकि माई फिटनेस का चॉकलेट पीनट बटर बहुत बिकता है, पर मैं चॉकलेट पीनट बटर के फेवर में इसलिए नहीं रहता क्योंकि चॉकलेट पीनट बटर में शुगर वगैरह डाली जाती है, और इसीलिए मैं हमेशा ऑल नेचुरल पीनट बटर ही जो है प्रेफर करता हूँ। तो इंग्रेडिएंट्स में है roasted peanuts, hundred percent roasted peanuts, और इन्होंने जो है अमेज़न पे लिख रखा है कि इन्होंने जो पीनट इसमें इस्तेमाल किया है वो नॉन जीएमओ पीनट है, तो वो मैं आप लोगों को बता देता हूं। और बात करें अगर इसके टेक्सचर के बारे में, तो आप लोग मेरे स्क्रीन पे इसका टेक्सचर देख सकते हैं। जो ऑयल सेपरेशन है वो एक नेचुरल प्रोसेस है, इसीलिए मैं बोलता हूं कि जब भी पीनट बटर आप लोगों के पास आए, आप लोग उसे अच्छे से स्टर करके मिक्स करके ही जो है स्प्रेड करें। स्प्रेड करने पे ये कैसा दिखता है वो आप लोग मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। बात करें इसके टेस्ट के बारे में, तो देखिए टेस्ट ऑनेस्टली इसका अच्छा है। मैं पहले भी पिंटोला का पीनट बटर कंज्यूम कर चुका हूं और टेस्ट इसका फेयर साइड पे है। मुझे हमेशा से इसका टेस्ट जो है अच्छा लगा है। बात कर लेते हैं इसके न्यूट्रिशनल फैक्ट्स के बारे में। तो एक साइड आप लोगों को कंपनी का लेबल दिख रहा होगा, एक साइड आप लोगों को मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट दिख रही होगी। तो अगर मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट से मैं इनके मैक्रोस को कंपेयर करूं तो तो कंपनी के हिसाब से आपको पिंटोला के 100 ग्राम्स पीनट बटर में 30 ग्राम्स प्रोटीन, 49 ग्राम्स फैट्स और 18 ग्राम्स कार्ब्स मिलता है। और मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग वो प्रोटीन कंटेंट जिसमें पाया गया है वो है 26 ग्राम, फैट्स पाया गया है 52 ग्राम्स और कार्बोहाइड्रेट्स पाया गया है 19 ग्राम्स। तो प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन में मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 4 ग्राम्स का डिफरेंस पाया गया है, मतलब 4 ग्राम प्रोटीन कम पाया गया है। फैट्स 3 ग्राम ज़्यादा पाया गया है और कार्बोहाइड्रेट 1 ग्राम ज़्यादा पाया गया है। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इसके पैकेजिंग के बारे में भी। तो देखिए पैकेजिंग इसकी ठीक है, बहुत अच्छी तो मैं नहीं बोलूँगा, क्योंकि एक बार मेरे साथ ऐसा हुआ था जब बहुत पहले मैंने पिंटोला का पीनट बटर मंगवाया था तो उसके एक केजी में लीकेज हो गया था, कुरियर के दौरान लीक हो गया था, तो अमेज़ॉन ने मुझे रिफंड दे दिया था। तो मुझे लगता है इनकी पैकेजिंग में चांस है इंप्रूवमेंट का। और पिंटोला का जो चॉकलेट पीनट बटर आता है, I think वैसी पैकेजिंग इन्हें अब अपने हर पीनट बटर में देनी चाहिए। तो पैकेजिंग मैं कहूँगा कि थोड़े से इंप्रूवमेंट का स्कोप है। बात करते हैं इनके प्राइसिंग के बारे में। तो देखिए इसका वन के जी का बॉक्स आपको अमेज़ॉन पे जाएगा थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी एट रुपीज़ का। इनकी एक सर्विंग जो कि दो टेबल स्पून हुई अराउंड 32 ग्राम्स, वो आपको जाएगी ट्वेल्व रुपीज़ की। बाकी अगर पिंटोला को हम कंपटीशन से कंपेयर करें इन टर्म्स ऑफ प्राइसिंग, तो कुछ ब्रांड्स मैंने कंपटीशन से उठा रखे हैं ताकि आप लोगों को डिफरेंसेस दिखा पाऊँ उनके प्राइसिंग में, तो आप लोग पॉज करके इत्मीनान से और आराम से देख सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं कंक्लूजन की। तो देखिए लैब टेस्ट रिपोर्ट में, मेरे लैब टेस्ट रिपोर्ट में जितने भी वेरिएशंस हैं वो 4-5% के अंदर ही पाए गए हैं, तो लैब टेस्ट रिपोर्ट में फेयर बोलूँगा इसकी। और पैकेजिंग, हाँ थोड़ा सा स्कोप है पैकेजिंग इंप्रूवमेंट में। टेस्ट की बात करें तो टेस्ट जो है इसका अच्छा है, मुझे हमेशा से अच्छा लगा है, हालांकि टेस्ट सब्जेक्टिव होता है तो वो भी मैं कवर कर दे रहा हूँ। और हाँ एक चीज़ मैं ज़रूर बोलना चाहूँगा कि मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि दास फूड टेक की जो वेबसाइट है वो आई मीन ऐसी होगी। इतना बड़ा ब्रांड होने के बावजूद भी दास फूड टेक की जो वेबसाइट है उसमें ये लोग लिखते हैं क्लिक here for brochure, और जब उस पर क्लिक करो तो पेज नॉट अवेलेबल. इनका फेसबुक का लोगो बना है, वहां पे क्लिक करो तो पेज नॉट अवेलेबल. मतलब आप लोगों को थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। अब तो पिंटोला ब्रांड काफ़ी फेमस हो गया है, उसके बाद भी जो वेबसाइट है वो प्रोफेशनली जो है इनकॉर्पोरेटेड है नहीं, वो चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगती, तो मैंने कहा वो भी कवर कर दूं। एनीवेज गाइस, तो आ, हमने जो है इन अ नटशेल कवर कर लिया है पिंटोला का पीनट बटर ब्रीफ में, और आपको कौन-कौन से और पीनट बटर का रिव्यू चाहिए वो आप लोग मुझे इस वीडियो पे कमेंट करके बता सकते हैं। बहुत ही जल्दी आप लोगों के लिए वो भी वीडियोस लाऊंगा। अगर आप लोगों ने माई फिटनेस का पीनट बटर का रिव्यू नहीं देखा है तो वो मैं कर चुका हूँ, उसकी लिंक जो है मैं अपने वीडियो में डाल दे रहा हूँ, आप लोग जाके देख सकते हैं। और भी बहुत सारे मिथ बस्टिंग टॉपिक्स के लिए, सप्लीमेंट के नॉलेजेबल टॉपिक्स के लिए आप सब्सक्राइब करें ALLABOUTNUTRITION। Playlist description box में है, आप लोग जाके वहाँ मिथ बस्टर वीडियो और बाकी के न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं। मिलता हूँ गाइस आपसे अपने अगले वीडियो में। Till then be healthy, take care, जय।